Hello friends and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे breakfastrecipe. आज हम बनाएंगे अप्पे। इसको हम सुबह की भागदौड़ में बना सकते हैं, साथ ही साथ ये अप्पे बहुत ही गोल गोल और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के बनाते हैं अप्पे। तो अप्पे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बोल ले लिया है। इसमें मैं डालूंगी 200 ग्राम सूजी। अब हम इसमें डालेंगे 150 ग्राम ऑफ दही। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे ये मुझे थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा लग रहा है, इसलिए मैं आधा कप पानी डाल देती हूँ। हम इस पूरे प्रोसेस में एक कप पानी का यूज़ करेंगे, पर हम उसको बैचेस में डालेंगे। तो इस समय मैंने आधा कप पानी डाल लिया है। अब करीबन 10 मिनट के लिए हम इसको ढक लेते हैं ताकि हमारी सूजी अच्छी तरीके से फूल जाए। अब हम बनाएंगे अप्पों के लिए तड़का। तड़का बनाने से ना इसका टेस्ट बहुत टेस्टी आएगा। अब हम इसमें 2 चम्मच तेल के डाल लेते हैं। अगर आपको हेल्दी अप्पम बनाने हैं तो आप इस तड़के को स्किप कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच हम इसमें राई डाल देंगे और 5 से 6 करी लीव्स डाल देंगे। ध्यान से रहिएगा दोस्तों इस समय। तो तड़का हमारा एकदम तैयार है। सूजी को भी 10 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से फूल चुकी है। इस टाइम पे हम हमारा तड़का इसके अंदर डाल देते हैं और तड़के के ही बर्तन में मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं हम। अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स डालेंगे। तो सबसे पहले मैं चॉप टमाटोज़ डाल देती हूँ। ये मैंने एक टमाटर को बारीक बारीक चॉप कर लिया था। प्याज डाल देंगे, इसको भी हमने बारीक काटा है। हरी और लाल शिमला मिर्च डाल देंगे और बारीक कटी हरी मिर्च डाल देंगे। अगर आपके छोटे-छोटे बच्चे हैं तो आप बारीक कटी हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी। दोस्तों अभी से आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा कलरफुल लग रही है और कितनी ज़्यादा अच्छी दिख रही है। अब हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें नमक डाल देती हूँ। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला पाउडर। एक बड़ा चम्मच मैं इसमें डाल दूंगी लाल मिर्च पाउडर। आधी छोटी चम्मच हम इसमें डाल देंगे भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। अब हम इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं।
यहाँ पे मैंने सभी को एक साथ कर लिया है तो अब मैं इसमें डालूँगी वन फोर टीस्पून सोडा का। आप सोडा की जगह इनो फ्रूट सॉल्ट का भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको अच्छी तरीके से और जल्दी जल्दी मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे अप्पे का बैटर एकदम तैयार है। अब बिना किसी देरी के चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अप्पे। दोस्तों, अप्पे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने अप्पे मेकर ले लिया है। इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच तेल। अगर आपको हेल्दी अप्पम खाने तो आप सिंपली तेल को इनमें ब्रश भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें वन फोर टीस्पून हर एक स्टेंसिल में हम थोड़ा थोड़ा राई डाल देते हैं। इससे क्या होगा कि अप्पों का टेक्सचर भी अच्छा आएगा, साथ ही साथ खाने में भी टेस्टी लगेंगे। अब इसमें हम हमारा अप्पे का बैटर पोर करेंगे। दोस्तों, इस तरीके से अप्पे बहुत ही टेस्टी बनते हैं और ये आपको तभी पता चलेगा जब आप ये रेसिपी अपने घर में बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी, साथ ही साथ बहुत ही हेल्दी भी होते हैं। आप देख ही सकते हैं इसमें मैंने कितनी सारी सब्जियां डाली है। अगर आपके पास वो सब्जियां ना हो जो मैंने डाली हैं तो आप उसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। आपके पास जो भी सब्ज़ी अवेलेबल हो आप वो इसमें डाल सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन में देने के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस है। जल्दी से बन भी जाता है, साथ ही साथ इजी भी है। तो देखिए बातों ही बातों में मैंने सारे स्टेंसिल में हमारा अप्पा बैटर डाल दिया है। अब हम इसको करीबन 10 मिनट के लिए क्लोज़ कर लेते हैं ताकि हमारे अप्पे एक साइड से अच्छी तरीके से फ्राई हो जाए। 10 मिनट के बाद हम हमारे ढक्कन को ओपन कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारे अप्पे का कलर कितना ज़्यादा चेंज हो गया है। इस टाइम पे हम हमारे सारे अप्पों को अच्छी तरीके से फ्लिप कर लेंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे गोल्डन ब्राउन हो जाएं। अब मैं इसमें पाँच छः बूंदों के करीब थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल देती हूँ ताकि ये दूसरी तरफ से भी अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए। पाँच मिनट के लिए इसको ढक लेंगे। पाँच मिनट के बाद यहाँ पे हमारे अप्पे बनकर तैयार है। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इन सभी को मैं एक सर्विंग प्लेट में ले लेती हूँ।
दोस्तों, हमारे हेल्दी अप्पे बनकर तैयार है। एक तोड़ के भी दिखाती हूँ। आ गया ना मुंह में पानी, बहुत ही टेस्टी ये बनते हैं और यकीन मानिए आप एक बार ही बनाएंगे तो यही रेसिपी फॉलो करेंगे। मैंने अप्पों को यहाँ पे मूंगफली की चटनी, मेयोनीज और हरी चटनी के साथ सर्व किया है। आपको जिसके साथ भी पसंद हो आप उसके साथ इसको सर्व कर सकते हैं। ये रेसिपी आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। बाय, वापस मिलूंगी ऐसी ही नई और इनोवेटिव रेसिपी के साथ।